मेरे सहयोगी पंकज लखनऊ से मेरे साथ जुड़ चुके हैं और ये बता दें कि वो वहाँ पर मौजूद है जहाँ पर मायावती अब से कुछ ही देर में वोट डालने के लिए पहुँचने वाली है। लखनऊ का मोंटेसरी स्कूल है। पंकज, इंतजार मायावती का भी होगा, इंतजार आज उन तमाम बड़े दिग्गज चेहरों का भी होगा, क्योंकि परीक्षा उन्हीं की है, किसी और की नहीं।
जी हाँ रूबिका, मैं जहाँ खड़ा हूँ और ये मायावती का घर था, यहाँ से निकलकर और पीछे पोलिंग बूथ है वहाँ पर। इस बार उनका पोलिंग बूथ लखनऊ में सालों से उनका दूसरी जगह होता था, आज उनके पार्टी ऑफिस के बगल में ही है और हम इंतजार करें पोलिंग बूथ पर गई हैं और चूंकि उसके बाद 100 मीटर के बाहर निकल कर के मीडिया से बात करनी, इसीलिए वो जगह है जहाँ पर वो मीडिया से बात करेंगी। तो हम इंतजार कर रहे हैं कि जब एक बार वो वहाँ से बाहर निकलती हैं क्या कहती हैं, चूँकि इस बार जो यूपी में जो उनसठ सीटों पर जहाँ मतदान हो रहा है चौथे राउंड में, उनमें से कई इलाके हैं, सीतापुर, उन्नाव, हरदोई, ये सब जो एससी जाति के जो बहुल वाले इलाके हैं वो है, और जहां BSP को लगता है कि इन सब जिलों में उन सीटों पर उनकी उम्मीदें अब भी बची हुई हैं।
तो आप ये कह रहे हैं कि मायावती अंदर इस वक्त वोटिंग कर रही हैं और वो जब बाहर, ये देखिए ये तस्वीर है, पंकज कह ही रहे थे और तस्वीरें स्क्रीन पर वोट डालने के लिए उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती निकल चुकी है। इनफैक्ट वो अंदर हैं, पोलिंग बूथ में हैं, अपना वोट डाल रही हैं। मतदान करने के बाद 100 मीटर की दूरी पर, क्योंकि प्रीमाइसेस में जाकर आप मीडिया कर्मियों से बात नहीं कर सकते हैं, वो बाहर आएंगी और अपनी बात मीडिया कर्मियों के सामने रखेंगी कि नहीं रखेंगी ये हमें देखना होगा। लेकिन वीआईपी वोटर में पहला नंबर मायावती का। इस बार शिकायतें थोड़ी मायावती से इस बात की रही कि वो कम निकली, कम रैलियां की। सारे खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अभय दुबे जी सीएसडीएस के प्रोफेसर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारे साथ दिबांग सीनियर जर्नलिस्ट जुड़े हुए हैं, राजकिशोर जी वरिष्ठ पत्रकार और प्रदीप सिंह साहब वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ बने हुए हैं। लेकिन पंकज वहां पर मौजूद है जहां पर ये वीआईपी वोटर मायावती BSP की अध्यक्ष वोट डालने के लिए पहुंची है। पंकज, आज जब वोट डालने के लिए निकली थी तो वो क्या हाव भाव थे, कितना चेहरे पर कॉन्फिडेंस था?
देखिए, मायावती अब भी वही दावा कर रही हैं और लगातार बार बार कह रही हैं वो कि चार बार वो मुख्यमंत्री रही हैं और कह रही हैं कि पांचवी बार भी वो मुख्यमंत्री बनेंगी। कॉन्फिडेंस उनका वही है जो इससे पहले भी हुआ करता था। और एक बार वो जब आएंगी पोलिंग बूथ से वोट डालने के बाद, जिस जगह पर मैं खड़ा हूं उसके पीछे वो बात करेंगी कि आखिर यूपी में इस बार BSP की हाथी कहाँ खड़ी है।
और इसीलिए पंकज लगातार इंतजार कर रहे हैं। देखिए उनसठ सीटों पर मतदान होना है और BSP ने उनसठ अपने उम्मीदवार मैदान में उतारे हैं, बीजेपी ने सत्तावन और उनकी सहयोगी पार्टी अपना दल ने दो, समाजवादी पार्टी ने सत्तावन और एसबीएसपी जो है उनका सहयोगी दल दो, राजभर की पार्टी, और BSP की तरफ से उनसठ उम्मीदवार इस वक्त मैदान में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। और ये मायावती देखिए इस वक्त आपको वोट डालते हुए नजर आ रही है। चौथे फेज में मायावती का वोट भी महत्वपूर्ण होने वाला है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।